संघर्ष संघर्ष संघर्ष, जारी रहेगा हमारा संघर्ष। अपना हक लेकर रहेंगे, रोजगार अपना लेकर रहेंगे। सच्ची मोहब्बत की थी तुझसे एसएससी, पर तू भी धंधा करने वाली निकली। ये दर्द है एक स्टूडेंट का। दोस्तों, आपको पता है इस समय क्या चल रहा है आपके देश में। मोदी जी ने जैसे ही मन की बात की थी, मोदी जी ने आपसे मन की बात की थी कि आप लोग खिलौने बनाइए, अपना रोज़गार करिए, लेकिन क्या आप इससे संतुष्ट हैं या नहीं संतुष्ट हैं? पूरा आज देखेंगे इस Video में क्या क्या हमारे देश की इस समय स्थिति बनी हुई है, क्या आप लोग नौकरी पा जाएंगे या आपको बेरोजगार ही रहना पड़ेगा। तो देखते रहिए हमारे साथ। चलिए देखते हैं। ये सभी युवा वर्ग जो हैं, युवा वर्ग जो स्टूडेंट हैं, सबके लिए बहुत ही ज़रूरी है। आप लोग एकता बनाए रखिए, संघर्ष करते रहेंगे तो हमें सफलता ज़रूर मिलेगी। जैसा कि उन्होंने ये कह दिया कि आप लोग खिलौने बनाइए, आत्मनिर्भर बनिए, तो क्या आप लोग इससे सब, सब मतलब सही हैं या नहीं हैं? तो सब कुछ बताते हैं आपको क्या हमारे देश की इस समय स्थिति चल रही है, किस वक्त से हम लोग गुजर रहे हैं, क्या मोदी जी ने सही कहा या गलत कहा। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए, बताने से पहले सबसे पहले आपको हम ये बता देना चाहते हैं, ना ही हम किसी पार्टी से बिलोंग करते हैं, ना हम भाजपा से हैं, ना बीजेपी, ना कांग्रेस, ना सपा, ना बीएसपी, किसी से हम रिलेटेड नहीं हैं। ये जो है बात छिड़ गई है युवाओं के लिए। ये युवा जो हैं, अगर युवा एक साथ खड़े हो जाते हैं तो चाहे जिस पार्टी को अपना सरकार बना सकते हैं, चाहे जिस पार्टी को भी गिरा सकते हैं। लेकिन अब बात इस पर ही आ चुकी है, युवा वर्ग पर ही आ चुकी है, क्योंकि ये उनके जीवन का सवाल है, उनके लाइफ का पूरा सवाल है कि उन्हें लाइफ में क्या करना है, क्या नहीं करना है। लेकिन जो मोदी जी ने कहा है, क्या उन्होंने सही कहा या गलत कहा, आइए हम बातचीत कर लेते हैं। जैसे कि आप लोग जानते हैं, मोदी जी हमेशा अपने मन की बात को करते रहते हैं। तो उन्होंने लगभग अभी तक टोटल 2014 से 2020 तक लगभग अभी उन्होंने अड़सठ एपिसोड किया है, टोटल अड़सठ एपिसोड कर चुका है। लेकिन क्या आपने कभी उनसे ये सुना, क्या कभी आपने उनसे ये सुना कि उन्होंने कभी भी बेरोजगारी पर बातचीत किया, गरीबी पर उन्होंने कभी बातचीत किया, क्या उन्होंने कभी गिरती हुई जीडीपी के बारे में बातचीत किया, युवाओं पर कभी भी बातचीत उन्होंने किया? कभी नहीं किया। केवल उन्होंने एक ही बात पर किया कि भाइयों बहनों, हमारा विकास होगा, सबका साथ सबका विकास। लेकिन क्या ऐसा हो रहा है? एकदम भी नहीं हो रहा है। आप लोग एग्ज़ाम देते हैं, दस साल बाद आपका रिजल्ट आता है। एग्ज़ाम आज दिया, दस साल बाद आपका रिजल्ट आएगा, पाँच साल बाद आपका रिजल्ट आएगा, तब तक आपका ओवर एज हो जाएंगे, आप लोगों की लिमिट ख़त्म हो जाएगी, आप लोग बूढ़े हो चुके होंगे। कितने लोग क्योंकि तो डेथ भी हो जाती है, लेकिन रिजल्ट आते आते रिजल्ट के इंतज़ार में। तो उन्होंने सीधे से कह दिया कि खिलौने बनाइए, आत्मनिर्भर बन जाइए। तो क्या आप लोग बीटेक, एमबीबीएस, आईआईटी ये सब क्यों कर रहे हैं? खिलौने बनाने के लिए। खिलौने तो आप लोग खुद बन चुके हैं, खिलौने तो आप लोग खुद बन चुके हैं। जो वो लोग कह रहे हैं उसी उनके हाथ की हम लोग कठपुतली बन चुके हैं। तो क्या यह आपके लिए सही है या नहीं सही है?
तो यही जो मुद्दा उठा हुआ है, speak up for SSC railway student, SSC CGL result declare, और जो भी आपका रिजल्ट मतलब जारी नहीं हो पा रहा है और कह रहे हैं कि कोरोना काल है। हम भी मानते हैं कोरोना काल है, हम भी मानते हैं कोरोना काल है, लेकिन आप लोग जेई मेंस का एग्ज़ाम करा रहे हैं, नीट का एग्ज़ाम करा रहे हैं, तब तो कोरोना काल नहीं है। और रिजल्ट जो है तीन तीन साल से फंसे हुए हैं, तो बस एक मुद्दा बना लिए हैं कि कोरोना काल है, रिजल्ट नहीं आएगा। अब बताइए, आप ही लोगों के लिए बता रहे हैं, आपके घर के होंगे, आपके रिश्तेदार होंगे, पास पड़ोस के जो लोग भी होंगे, एसएससी Railway का Exam दिए हैं, उन्होंने पाँच पाँच सौ रुपये जमा किया था। और बात ये होती थी कि Exam हो जाने के बाद अगर नहीं निकलता चार सौ रुपये आपका वापस आता है, होता है, और सौ रुपये सरकार का होता है। तो आप लोग पाँच सौ रुपये लेते ही क्यों हैं, केवल सौ रुपये ही लीजिए। लेकिन सरकार क्या है, लटकाए रहती है, एसएससी क्या है, वो लटकाए रहती है कि चार सौ वापस देंगे तो सभी स्टूडेंट फॉर्म भरेंगे, फॉर्म भरेंगे तो उनका फ़ायदा होगा, और इसी बीच वो लोग लटके रहेंगे। तो यही सभी लोग बात करते हैं और दो साल, तीन साल, चार साल हो जाता है, लेकिन रिजल्ट न्यूज़ नहीं आता है, कुछ भी नहीं आता है। और न्यूज़ की बात करें, जो आपकी मीडिया है वो भी लगभग पूरी बिक चुकी है, जो भी आपकी न्यूज़ है, मीडिया है, वो सब बिक चुकी है। क्या आपको न्यूज़ पर कभी भी बेरोज़गारी से संबंधित कोई न्यूज़ मिला? 2014 से 20 तक कोई भी न्यूज़ मिला? नहीं मिला। क्या आपको पढ़ाई से संबंधित कोई न्यूज़ मिली? नहीं मिली। शिक्षा के बारे में मिली? नहीं मिली। केवल सभी न्यूज़ पर यही न्यूज़ है। प्रेजेंट टाइम की अगर बात करें तो Riya news, Sushant case news, हम भी समझते हैं युवाओं का ये मतलब एक दुख ही है, लेकिन थोड़ा कभी-कभी शिक्षा के बारे में भी बोलना चाहिए, रोज़गार के बारे में बोलना चाहिए, बेरोज़गारी जो है उसके बारे में तो बोलना ही बोलना चाहिए। तो हमारे प्रधानमंत्री जो हैं मन की बात, अपने मन की बात तो कर लेते हैं, लेकिन क्या कभी उन्होंने युवाओं के मन की बात को पूछा, युवाओं के मन के बातों को समझा, कभी भी युवाओं को बोलने का मौका दिया कि आपकी क्या परेशानी है, आप लोग हमसे पूछिए? कभी उन्होंने ऐसा कहा? कभी नहीं कहा। केवल एक ही बात कहा, अपने मन की बात किया। अड़सठ बार अपना एपिसोड कर चुके हैं, कभी भी बेरोजगारी पर बातचीत नहीं किया, कभी भी गिरते हुए जीडीपी पर बात नहीं किया, कभी भी देश में स्थिति कैसी हुई इस पर बात नहीं किया। बस किसानों के लिए हम ये कर रहे हैं, हमारे देश की गरीब जनता ऐसे है तो इसको हम ऐसे कर लेंगे। कभी भी बाढ़ प्रभावित क्षेत्रों के लिए पहले से व्यवस्था किया? कभी नहीं किया। जब बाढ़ आ जाती है, सब कुछ खत्म हो जाता है, नष्ट हो जाता है, तब वो लोग एक्शन लेते हैं। लेकिन कभी भी इन सब के बारे में बातचीत नहीं किया गया। जब भी अगर आप लोग प्रेजेंट टाइम में न्यूज़ खोलते हैं, ओपन करते हैं, तो तुरंत एक ही न्यूज़ आती है, रिया सुशांत केस में आज इन्होंने ये किया, रिया सुशांत केस में आज इन्होंने ये किया, सीबीआई जांच कर रही है, ये कर रही है, वो कर रही है। चाहे आप लोग आज तक ओपन कर लें, चाहे आप लोग एबीपी ओपन कर लें और भारत ओपन कर लें, कोई भी न्यूज़ अगर आप लोग ओपन कर लेते हैं तो बस एक ही केस, एक ही केस की आज इनका ये केस हुआ, इनका ये केस हुआ। हम तो कहते हैं, हम तो ये कहते हैं, ये जो आज तक है इसका नाम रख कर आप लोगों को न्यूज़ चेंज कर देना चाहिए, इसका नाम रख देना चाहिए रिया तक या सुशांत तक रख लेना चाहिए। एबीपी जो न्यूज़ है इसका भी नाम कर लेना चाहिए, रिया न्यूज़ या सुशांत न्यूज़ कर लेना चाहिए। जब इन इन लोगों को दिन भर ही काम करना है, हमेशा वही एक अपडेट सुबह से लेकर शाम तक, कभी भी ये लोग बेरोजगारी पर बात करने वाले नहीं हैं। एक भी बात ये लोग अपने जो पीएम बोल रहे हैं उनके बारे में विरोध करने वाले नहीं। बस एक ही बात, सुशांत केस में ये हुआ था, रिया केस में ये हुआ था, विकास दुबे का एनकाउंटर हो गया और उधर राम मंदिर बन जाएगा, तो बस एक ही केस और कोई केस नहीं। और भारत है तो उसे रिया भारत कर लीजिए, सुशांत भारत कर लीजिए। हम भी समझते हैं ये चल रही है, लेकिन क्या बात है, क्या आवश्यकता है इन सब न्यूज़ को दिखाने की। सब कुछ दिखाइए, लेकिन टाइम टाइम से बेरोजगारी, शिक्षा, आर्थिक व्यवस्था, जीडीपी, इन सब के बारे में भी कभी-कभी तो बता दीजिए। बस एक ही बात, यही केस। इन्होंने आत्महत्या कर लिया, क्यों किया, सीबीआई जांच करेगी कि पुलिस जांच करेगी, बस एक ही न्यूज़ सुबह से लेकर शाम तक वही बीस बार दिखाएंगे और कभी भी इन सब के बारे में नहीं बताएंगे। और यही सब काम है। और जो है इसलिए जो आपने मोदी जी ने मन की बात की थी और उस वीडियो पे आप लोगों ने देखा, जो लगभग 160 के केवल लाइक होगा आपका, और इससे कहीं ज़्यादा लगभग 900 या साढ़े आठ सौ के के इसका डिसलाइक होगा। यानी युवा वर्ग जो है वह जोश में आ चुका है। और ये सब सभी जानते हैं, जिस दिन युवा वर्ग आपका रोड पर उतर, जिस दिन ये युवा वर्ग आपका रोड पर उतर आएगा, उस दिन से ही, उस दिन से ना ये सरकार रहेगा ना ये लोग रहेंगे। जब तक युवा वर्ग शांत था तब तक शांत था, लेकिन जब बात आ जाती है युवा वर्ग की, तो जब भी युवा वर्ग खड़ा हो जाएगा तो कोई किसी का नहीं रहेगा। क्यों? क्यों एक ही दिन में स्टूडेंट ने ज्यों ही सोशल मीडिया पर एक यही वायरल किया तो एक ही दिन में पूरा सोशल मीडिया हिल चुका है, पूरा सोशल मीडिया हिल चुका है एक ही दिन में। इसलिए आपसे हम कह रहे हैं दोस्तों, ऐसे ही डटे रहिए, जंग अभी भी बाकी है दोस्तों, हमेशा डटे रहिएगा, पीछे मत हटिएगा, अभी हमें बहुत कुछ करना है, ठीक। और आपको बता दें कि वक्त सुधरते ही, वक्त रहते ही आप लोग सुधर जाइए। खासतौर सरकार की बात कर रहे हैं, जो आपके नेता हैं, विधायक हैं, मंत्री हैं, उन सब के लिए बात कर रहे हैं। आप लोग देखिए दोस्तों, आप लोग बुरा मत मानिएगा, हम भी किसी पार्टी से रिलेटेड नहीं करते हैं, लेकिन बात जब युवा वर्ग की आ गई है तो कोई भी सरकार है तो कह रहे हैं वक्त रहते ही सुधर जाए। जिस दिन युवा वर्ग सड़क पर आ जाएगा तो उस दिन ना ये सरकार रहेगा ना तुम लोग रहोगे। इसलिए कह रहे हैं जीडीपी देखिए, लास्ट चालीस साल में अगर जीडीपी देखें तो आपकी minus twenty three point nine पर आ चुकी है। आखिर ये सब क्या हो रहा है देश में? और आगे देख लेते हैं, इसमें जब निजीकरण कर रहे हैं। निजीकरण इतना ही अच्छा अगर है, अगर निजीकरण इतना अच्छा ही है तो एमपी जो आपके हैं, एमएलए जो हैं, सीएम जो हैं, पीएम भी हैं, इनका भी निजीकरण हो जाना चाहिए, इनका भी निजीकरण हो जाना चाहिए। अगर काम करें तो ठीक है, नहीं तो इनको भी मारकर भगा देना चाहिए। ठीक, काम करें तो ठीक है, नहीं तो इनको भी मारकर भगा देना चाहिए। ठीक, हमें ना तो बीजेपी से मतलब है, हमें ना तो बीजेपी से मतलब है, ना तो कांग्रेस से मतलब है, हमें तो अपने अधिकार से मतलब है, यानी हमें अपने अधिकार यानी रोजगार से मतलब है। तो इसमें बहुत कुछ नहीं है, यही सब है आपका जो भी न्यूज़ था आप लोगों को हमने बताया कि यही सब पर बात छिड़ी हुई है। अब आपके ऊपर है, आप लोग क्या करते हैं, आप लोग भी युवा वर्ग से ही हैं। अब आप लोग ऑनलाइन क्लास भी इस समय आप लोग अटेंड कर रहे हैं, तो क्या आप ऑनलाइन क्लास से संतुष्ट रहते हैं? जहाँ तक अगर हम बात करें, कोई भी स्टूडेंट ऑनलाइन क्लास से सहमत नहीं है। क्यों नहीं सहमत है? मान लीजिए आपके यहाँ की आपके यहाँ की नेटवर्क व्यवस्था बहुत अच्छी होगी, लेकिन कई स्टूडेंट ऐसे भी हैं जिनको सुविधा नहीं है, कह देते हैं ऑनलाइन क्लास चलाएंगे, नेटवर्क व्यवस्था नहीं है। विदेश में जाके नेटवर्क व्यवस्था बेच रहे हैं, जो भी नेटवर्क व्यवस्था है पंचानवे करोड़ चाहे जितने में भी बेच दे रहे हैं, लेकिन अपने यहाँ नेटवर्क व्यवस्था नहीं शुद्ध कर पा रहे हैं। क्या कोई सरकार पहले थी सब कुछ बेच दे रही है, निजीकरण करा दिया। जहाँ पर बात करते थे कि हर साल दो करोड़ नौकरी देंगे, अगर हम असली बात करें तो गवर्नमेंट एंड प्राइवेट लेकर इन्होंने दो करोड़ की बजाय चार करोड़ नौकरियां छीन ली हैं। ठीक, और सभी वर्गों के स्टूडेंट के लिए हम बात कर रहे हैं, कोई भी आप लोग सीरियस मत होइएगा कि हम आपके पार्टी का विरोध कर रहे हैं, लेकिन आपके हित के बारे में हम सब बात कर रहे हैं। जब हम भी क्लास लेते हैं कभी-कभी तो स्टूडेंट ये कहते हैं सर नेटवर्क नहीं है, प्रॉब्लम हो रहा है, ये हो रहा है, वो हो रहा है। हम लोग छत पर बैठ जाते हैं, धूप में पढ़ते हैं, नेटवर्क प्रॉब्लम होने के कारण ही। तो यही सब है। और आप लोग जब नेटवर्क व्यवस्था ही बेच रहे हैं तो कैसे चल पाएगा? तो दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा, आपको पढ़ लिख कर कुछ नहीं करना, आप लोग पढ़ेंगे लिखेंगे तो नौकरी आपको मिलनी नहीं, आप लोग बनाएंगे केवल खिलौना, ले जाकर घर पर दुकान पर बेचेंगे। आत्मनिर्भर बनना है तो आप लोग खिलौने बनाएंगे, अपनी दुकान खोलेंगे, उसमें आप लोग बेचते रह जाएंगे। बीटेक, नीट, एम और एम बी बी एस कर कर आप लोग कुछ कर नहीं पाएंगे। अगर आपके प्रधानमंत्री के बातों के अनुसार सुने तो आप लोग केवल खिलौने ही बनाते रह जाएंगे। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है, संघर्ष करते रहिए और इसको यहीं पर समाप्त नहीं है, नहीं करना है। और जो S S C C G L declare result जो कुछ भी है सब कुछ सामने आना चाहिए। जैसे कि आप लोगों का हाई स्कूल इंटरमीडिएट का एग्ज़ाम होता है, रिजल्ट के लिए डेट निश्चित की जाती है और रिजल्ट आ जाता है। उसी प्रकार से आप लोगों को ये भी करना ही है।
धरना देना है, धरना तो हम ऑनलाइन भी दे सकते हैं। ये थोड़ी ना है कि हम जाकर केवल सड़क पर ही भीड़ इकट्ठा करें, अन्य जनता को परेशानी हो, हम ऑनलाइन भी धरना दे सकते हैं। अगर इस समय कोई भी यूट्यूब चैनल खोल कर देखें आप, बड़े से बड़ा यूट्यूब चैनल, तो सब पे बस एक ही बात छिड़ी हुई है, युवा वर्ग के ऊपर, युवा वर्ग के ऊपर। सब एक ही बात पर कह रहे हैं। जब सब आप लोग सभी एग्जाम करा रहे हैं, यूनिवर्सिटी एग्जाम करा रहे हैं, एंट्रेंस एग्जाम करा रहे हैं, तो आप लोग रिजल्ट डिक्लेयर करने में देरी क्यों कर रहे हैं? कोई स्टूडेंट जाता है, चार साल तैयारी करता है, कैसे फीस जमा करता है, ये तो आप लोगों को नहीं दिखता। और आप लोग तो बस पैसा लेकर जेब गर्म करते हुए आगे बढ़ते चले जाते हैं। तो यही सब आपके देश में चल रहा है। तो इसको दूर अगर करना है तो आपको संघर्ष करते रहना है। जब तक यह संघर्ष जारी रहेगा, जब तक ये कंफर्म नहीं कर देते हैं कि हम एग्ज़ाम कराने के बाद तुरंत ही एक रिजल्ट डेट कंफर्म कर देंगे, जब तक ये मान नहीं जाते तब तक आपको जारी रखना है यह संघर्ष। तो फ्रेंड्स, ये थी न्यूज़ और इसमें कोई भी आप लोगों के लिए भेदभाव नहीं है। ये युवा वर्ग के लिए था, किसी भी पार्टी के लिए हमने कुछ भी नहीं किया है, ना ही हम किसी पार्टी से बिलोंग करते हैं। और इस Video को अधिक से अधिक Share कीजिए, सभी युवा वर्गों के पास Share कीजिए कि आपको संघर्ष करते रहना है।